हाय एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Heisenberg Uncertainty प्रिंसिपल के बारे में। क्या बोलता है Heisenberg Uncertainty प्रिंसिपल? तो ये बोलता है कि अगर कोई बॉडी मोशन में है, अगर कोई भी बॉडी मोशन में है तो उसका जो, उसकी जो पोजीशन है और उसका जो मोमेंटम है उसे हम एक्यूरेटली और साइमल्टेनियसली कैलकुलेट नहीं कर सकते। मतलब जैसे कोई भी बॉडी मान लीजिए, कोई भी इलेक्ट्रॉन मान लीजिए, वो मोशन में है, ठीक है, तो जब वो मोशन में है तो या तो हम उसकी पोजीशन बता सकते हैं या फिर हम उसका मोमेंटम बता सकते हैं। कभी भी हम उसकी दोनों चीजें एक साथ और सही नहीं बता सकते। अगर हमने उस बॉडी की पोजीशन और मोमेंटम एक साथ बता भी दी तो फॉर श्योर उनमें से एक जो होगी वो एक्यूरेट नहीं होगी, एक गलत होगी। तो यही हम प्रूफ भी करेंगे। तो इस प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग कि when a body is in motion it is impossible to determine its position and momentum accurately and simultaneously. सही और एक साथ दोनों चीजें नहीं कैलकुलेट की जा सकती किसी बॉडी की जो मोशन में है। अगर हम मैथमेटिकल एक्सप्रेशन की बात करें तो मैथमेटिकल एक्सप्रेशन बोलता है कि डेल एक्स मान लीजिए एरर इन पोजीशन है, डेल एक्स जो है वो एरर इन पोजीशन है और डेल पी जो है वो एरर इन मोमेंटम है। तो Heisenberg Uncertainty प्रिंसिपल कहता है कि जो del x into del P का जो प्रोडक्ट है वो ग्रेटर देन इक्वल टू होगा एच अपॉन फोर पाई के। ये एक प्रिंसिपल है, गिवन स्टेटमेंट एक तरह से, ठीक है, मैथमेटिकल एक्सप्रेशन है गिवन कि del x into del P जो है वो ग्रेटर देन इक्वल टू होगा एच अपॉन फोर पाई के। अब हमें पता है कि पी क्या है, यहाँ पे मोमेंटम है और मोमेंटम का फॉर्मूला होता है एम इंटू we. तो अगर हम एरर इन मोमेंटम निकालते हैं तो मास में तो कोई एरर नहीं होगा, मास तो जितना है उतना ही रहेगा, तो एरर इन वेलोसिटी आ जाएगा, ठीक है, तो एम डेल्टा we. अब देखिए यहाँ पे हमने क्या किया, डेल पी की जगह क्या पुट किया, M into delta V put किया, तो del x dot M del V is greater than equal to H upon four pi. तो यहाँ से हम क्या करेंगे, हम दो चीज की वैल्यू निकालेंगे। हम एक निकालेंगे डेल एक्स की वैल्यू, डेल एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी H upon four pi M del V, और एक बार हम डेल we की वैल्यू निकालेंगे वो कितनी आ जाएगी H upon four pi M del x. अब हमें पता है कि अगर डेल we की वैल्यू जीरो होगी, चेंज इन वेलोसिटी अगर जीरो है, इसका मतलब जो वेलोसिटी में जो एरर आ रहा है वो कितना है, जीरो है, जितनी वेलोसिटी पहले थी उतनी बाद में है, कोई एरर नहीं है, मतलब वेलोसिटी मेजर्ड एक्यूरेटली। तो वेलोसिटी डेल we की वैल्यू जीरो, तो उस केस में डेल एक्स कितना आ जाएगा, इनफाइनाइट आ जाएगा। तो जब वेलोसिटी को हमने एक्यूरेटली मेजर किया तो पोजीशन में क्या आगे, इनफाइनाइट एरर्स आ गए। देखा, हमने दोनों चीज को मेजर किया, एक को हमने अगर एक्यूरेटली मेजर किया तो दूसरी में अपने आप क्या आ गए, एरर्स आ गए। अब केस सेकंड की बात करते हैं। केस सेकंड में हमने बोला कि डेल एक्स बराबर जीरो, मतलब एरर इन पोजीशन जो है वो जीरो है, मतलब पोजीशन को हमने क्या किया, आ, बिल्कुल एक्यूरेटली मेजर किया, तो उस केस में डेल we का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, H upon four pi M del x. तो डेल एक्स जीरो है तो डेल we की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एच अपॉन जीरो, मतलब इंफिनिटी। इसका मतलब जो एरर इन वेलोसिटी है, उसमें क्या आगे? इनफाइनाइट एरर आ गए और वेलोसिटी में इनफाइनाइट एरर का आने का मतलब है कि मोमेंटम में एरर आ गए। तो हाइजनबर्ग यही हमें समझाता है कि किसी भी बॉडी का जो मोशन में है पोजीशन और मोमेंटम एक साथ और सही मतलब एक्यूरेटली और साइमल्टेनियसली मेजर नहीं किया जा सकता। अगर हम एक चीज मेजर करते भी हैं तो दूसरी चीज में क्या आ जाएँगे, सही मेजर करेंगे तो दूसरी चीज अपने आप क्या हो जाएगी, एरर वाली आएगी, ठीक है, दूसरी में इनफाइनाइट एरर्स आ जाएँगे। तो यही हमें समझाता है Heisenberg Uncertainty प्रिंसिपल। तो I hope ये समझ में आ गया होगा Heisenberg Uncertainty प्रिंसिपल क्या होता है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें, वीडियो को शेयर करें वीडियो को अपने फ्रेंड सर्कल में, और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट करके बताएँ वीडियो कैसी लगी।